Welcome back to my YouTube channel Noor super pigeon में आप सब लोगों का स्वागत है भाइयों। तो भाइयों, जो आज का हमारा कंटेंट है वो जो आपकी जो कबूतरबाजी है उस कबूतरबाजी को अलग एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जाने वाला है, ठीक है। तो पिछले कुछ दिनों से मुझे काफ़ी भाइयों के व्हाट्सएप पे मैसेज भी आ रहे थे, कॉल भी आ रहे थे कि डॉक्टर साहब कोई ऐसा नुस्खा, कोई ऐसा तरीका बता दीजिए जो हमारे जो कबूतर हैं उनके अंदर थोड़ी जान बन जाए, उनके अंदर दम बन जाए और उनकी जो उड़ान है उनकी उड़ान में जो ग्रोथ हो जाए और वो शाम शाम तक की परवाज़ दें, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे इस वीडियो में एक ऐसा देसी नुस्खा शेयर करने वाला हूँ जो भी मेरे भाई अक्टूबर नवंबर की बाजी उड़ाने का शौक़ रखते हैं उनकी कबूतरबाजी में चार चांद लगा देगा इंशाल्लाह, ठीक है दोस्तों। और सारी चीज़ें आपको ऐसी बताऊंगा जो आपको नॉर्मल मिल जाएंगी, ऐसी नहीं कि कुछ लोग क्या करते हैं कि उठाया और कुछ भी बता दिया। हमारे जो भाई हैं वो उन्हें ढूंढते फिरते हैं, मिल के हाथ भी नहीं लगती। यानी कि यूट्यूब पे देखो, किसी की बुराई वाली बात नहीं है, लेकिन कुछ लोग यूट्यूब पे ऐसी ऐसी चीज़ें बता देते हैं कबूतर को नुस्खे के नाम पे कि वो जल्दी से मिलती नहीं है, वो सब चीज़ें जो हैं मिलनी ही मुश्किल हो जाती हैं, ठीक है दोस्तों। तो कंटेंट शुरू करते हैं। और भाई कंटेंट शुरू करने से पहले जो भी भाई हमारे चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमें आपके प्यार की, आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, जिससे आगे भी हम अच्छी अच्छी वीडियो बना पाएँ, ठीक है दोस्तों। और साथ में आप बेल आइकन जो इधर घंटी होती है वो घंटी आपको ज़रूर दबानी है। जैसे ही तुरंत वीडियो आएगी आपको ऐसे ही तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिलेगा वीडियो का, ठीक है दोस्तों। तो बताते हैं आपको क्या चीज़ें उसमें आपको कबूतर के साथ इस्तेमाल करनी है और क्या उसका देने का तरीका है। उससे पहले एक झलक आपको जो भी सारा नुस्खे का सामान है उस पर एक नज़र डालते हैं आपकी और दिखाते हैं आपको वो सामान और फिर बताते हैं उसे देने का तरीका, ठीक है भाइयों, दिखाते हैं आपको। तो ठीक है दोस्तों, ये है वो नुस्खा, आप नज़र डालने इस नुस्खे पे, ठीक है। इसमें काजू है, बादाम है और मुनक्का है, सफ़ेद इलायची है खुशबू वाली, खसखस है और सफ़ेद दखनी मिर्ची हैं, ठीक है। तो अब इसका आप सामान पर नज़र डाल चुके हैं, इसका तरीका हम आपको बताते हैं, ठीक है दोस्तों। टोटल जो हमारा नुस्खा है देखो, इसमें छः चीज़ें हमने आपको दिखाई हैं और छः की छः चीज़ें बहुत कॉमन चीज़ें हैं। मैं आपको तसल्ली से समझा रहा हूँ जिससे आपको बाद में कोई भी कन्फ्यूज़न क्रिएट ना हो। आसानी से सभी भाइयों को मिल जाएंगी। एक बार और सामान बता देता हूँ, आप सामान नोट कर लीजिए। सौ ग्राम आपको बादाम लेने, छिलके वाले, भिगोने नहीं है। सौ ग्राम लेने आपको काजू, ठीक है, और चालीस ग्राम लेनी है आपको मुनक्के, ठीक है, और दो चुटकी लेनी है आपको खसखस। चुटकी भाई एक तो होती है दो उंगली की चुटकी, आपको तीन उंगली वाली है, दो उंगली है, एक अंगूठा।
ये लेनी है दो चुटकी आपको खसखस, ठीक है दोस्तों। और छः इलायची लेनी है आपको, जो खुशबूदार इलायची है, सिर्फ छः इलायची लेनी है। और उसके बाद में लेने हैं आपको दस दखनी मिर्चें, जो सफ़ेद वाली जो दखनी मिर्च होती है, दस दखनी मिर्च लेनी है, केवल सिर्फ दस। कोई भी भाई ये ना सोचे कि दस दखनी मिर्च कम है, इसकी तासीर बहुत ज़्यादा ही होती है और इसी वजह से जो है सिर्फ आपको दस दखनी मिर्चें लेनी है। अब बात ये आती है कि आपको ये नुस्खा तैयार कैसे करना, ठीक है। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे इसमें जो नुस्खे को जो तैयार करने का तरीका है वो चीज़, और उसके बाद आपको बताएंगे कबूतर को कैसे देना है और कैसे कबूतर की उड़ान बढ़ानी है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आपके सौ ग्राम बादाम है, बढ़िया बादाम लेने हैं, अच्छे खुश्क बादाम हो, नमी ना हो बादामों में। उन बादामों को जो इमाम जिस्ता हमारे पास होता है छोटा वाला, और कोई भी भाई इसे ग्लैंडर ना करे। ग्लैंडर करने से क्या इसकी जो नुस्खे का जो मेरा अपना मानना है वो रिज़ल्ट थोड़ा डाउन हो जाता है, क्योंकि उसमें जो कूटने में जो रिज़ल्ट आता है और बादाम का जो ऑयल निकलता है वो एक अलग चीज़ है, ठीक है भाई। आप कर आप कैसे भी सकते हैं, लेकिन जो मुझे जो चीज़ सही लगती है वही चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है भाई। सौ ग्राम आपको बादाम लेने हैं, वो आपको कूट लेने हैं इमाम जिस्ते में अच्छी तरीके से, फिर उसको साइड कर लेना है, ठीक है। अब ऐसे ही काजू लेने आपको सौ ग्राम अच्छे काजू, साबुत, टूटे हुए नहीं लेने, अच्छे काजू और बढ़िया क्वालिटी के। उनको लेने के बाद में उनको भी इसी तरह से कूटना है और उनको भी अलग कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, दस दखनी मिर्चें आपके पास, जो दखनी मिर्चें हैं वो भी आपको कूटनी है और अलग कर लेनी है। तीन चीज़ें हो गई। उसके बाद में आती है खसखस। खसखस आप ऐसे भी रख सकते हैं और खसखस को आप हल्की सी एक दो चोट इमाम जिस्ते की मार भी सकते हैं, ठीक है। अगर इमाम जिस्ते की एक दो चोट उस पर मार देंगे तो ज़्यादा बेहतर रहता है। और जो भी भाई खसखस खरीदे, खसखस आती है भाई कई तरीके की, सबसे पहले उस पर नोट करना, आपको दुकानदार से यही कहना है कि भाई दवाई के लिए चाहिए, ओरिजिनल खसखस होनी चाहिए, ठीक है। और ओरिजिनल खसखस की लोकल खसखस की थोड़ी पहचान बता देता हूँ, हो सकता है कुछ भाइयों को ना पता हो। जो भाई लोकल खसखस होती है, अगर आप उसे हाथ में लोगे, ऐसे मसल दोगे तो वो मसल जाएगी, बेकार हो जाएगी, पाउडर बन जाएगा। और जो ओरिजिनल खसखस है, आप वो वाली खसखस लेने की कोशिश करें जिसमें कुछ दाना काला भी हो, तो वो ओरिजिनल खसखस होती है, ठीक है दोस्तों। और अब बात आती है मुनक्के की। मुनक्के आपको लेने हैं चालीस ग्राम मुनक्के, बड़े वाले अच्छे, और मुनक्का के बीज आपको निकाल लेने हैं, ठीक है दोस्तों।
अब मैं यह बीज निकाल के दिखाऊंगा, देखो तो वीडियो लंबी हो जाती है, आप समझ सकते हो। आपको मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको शॉर्ट वीडियो में जल्दी से अच्छे तरीके से समझाया जाए। आपको मुनक्के लेनी है चालीस ग्राम, उनके बीज निकाल देने और रख देनी है अलग। और बीज निकालने के बाद वो मुनक्का कूटनी है, उसे भी आप अलग कर लो। बिल्कुल जब आप मुनक्का कूटोगे तो जैसे चमन प्रास हो जाता ना ब्लैक कलर का, बिल्कुल गोंद टाइप वो बन जाएगी, उसमें रेशा नहीं रहना चाहिए, अच्छे से कूट लेना। थोड़ी चिप्पन होती है, कूटने में दिक्कत होती है, लेकिन उसको आप मुनक्के को अच्छे से कूटें और बिल्कुल चटनी सी बना लें। और उसके बाद जो सबसे लास्ट और इम्पोर्टेंट चीज़ है इसमें आती है छठी चीज़, सफ़ेद इलायची। ठीक है, जो इलायची है उसके सिर्फ आपको बीज निकालने हैं, छः इलायची लेना, उसके बीज निकालना, उन्हें इमाम जिस्ते में कूटना। कूटने के बाद जो मेन चीज़ है आपको क्या करना, थोड़ा सा देसी घी लेना है, ठीक है, आधा चम्मच एक चम्मच घी ले लें और उसमें उसको अच्छे से भून लेना। भूनने के बाद में आपको सारा नुस्खा एक जगह मिला देना। जो भी सारी चीज़ें आपने कूट के तैयार करी हैं वो सारी चीज़ें आपको एक जगह मिला देनी है, ठीक है। जब आप उसे एक जगह मिला लेंगे वो एक अच्छा कॉम्बिनेशन बन जाएगा। और उस कॉम्बिनेशन को बनाने के बाद उसको आपको एक अच्छा प्लास्टिक का डब्बा लें, एयर टाइट। एयर टाइट मतलब जिसके अंदर हवा ना जाए। अगर आप उसे ऐसे ही पन्नी वगैरह में लपेट के रख दोगे तो भाई कुछ दिन में उस पर आ जाएगी फूई। और मैंने आपको सौ सौ ग्राम का नुक्ता बताया इसीलिए कि ज़्यादा ख़राब ना हो, ये जब ख़त्म हो जाए तो आप दोबारा बना लें। प्लास्टिक का डब्बा लें, आठ दस रुपये का आता है छोटा डब्बा, उसमें रखें और फ्रिज में रख दें एयर टाइट करके, ये आपका ख़राब भी नहीं होगा। अब आती है इसे देने की बात, आपको देना कैसे है और कबूतर की उड़ान आपको कैसे बढ़ानी। जो भी मेरे भाई अक्टूबर नवंबर का शौक कर रहे हैं वो ख़ास ध्यान दें इस बात पे। जो भी आपके कबूतर हैं, जो कबूतर दो घंटे तीन घंटे उड़ रहे हैं बस और उनमें जान नहीं है, वो अपनी अच्छी नस्ल के हैं लेकिन उड़ान नहीं बढ़ा पा रहे हैं, तो आपको क्या करना है, ये दो गोली लेनी है आपको और सुबह को खाली पेट देनी है कबूतर को। दो गोली आप कबूतर को, सिर्फ दो गोली खाली पेट देंगे। जो स्टार्टिंग करेंगे आप दो गोली से करेंगे, ज़्यादा गोली से एकदम स्टार्ट मत करना। दो गोली आप उसको शुरू में खाली पेट दो और दो गोली दो उसको शाम को बंद करते टाइम, ठीक है भाइयों। और आप इस तरीके से ही उसे कंटिन्यू बिल्कुल देते रहें, या उसकी फड़क वाले दिन जो तरीका है वो थोड़ा मैं अलग बताऊंगा। जो कबूतर आपका जिस दिन आपने नहीं उड़ाया है, सुबह खाली पेट दे दे और शाम को बंद करते टाइम दे दें, दाना देने के बाद। ये आप रेगुलर दे दे रोज़ कबूतर को, इंशाल्लाह गारंटी है मेरी, बिल्कुल सौ परसेंट गारंटी है कि कबूतर पंद्रह दिन में जवाब दे देगा आपको।
बिल्कुल अलग रंग दिखा देगा। दो गोली देनी है सुबह, दो गोली देनी है उसको शाम। और एक चीज़ और करनी है भाई, अब ठंडा मौसम है, आने वाले टाइम में टेम्परेचर डाउन ही जाएगा। तो भाई गर्मियों की बात नहीं है, कोई बात बोले गर्मियों की, गर्मियों में तो भाई कबूतर का पोटा चाहिए देखो बिल्कुल खाली। जब आप कबूतर को उड़ाओ, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ऐसी चीज़ बता रहा हूँ आपको कोई नहीं बताएगा, आधे से ज़्यादा गलत बता देंगे। जब सुबह के टाइम आप अपने कबूतर को उड़ाने के लिए निकाल रहे हो तो और तो देखो दाना ज़्यादा उसके पेट में होना नहीं चाहिए, पोट साफ हो। शुरू में आप उसे एक गोली देना और फड़क पर उड़ाना उसे। ये गोली आप उसको जब देनी है जब कबूतर कम से कम कम से कम पाँच घंटे की परवाज़ देने लगे। ये बात मैं कहाँ बता रहा हूँ आप समझना, एक मिनट आप समझ लो पहले। आप कबूतर को रेगुलर दो हफ्ते कम से कम पंद्रह दिन ये गोली सुबह शाम खिला चुके हैं, कबूतर आपका पाँच घंटे पे है या उससे अलग कोई और कबूतर पाँच घंटे पे है, क्योंकि जब उसने वो गोली पंद्रह दिन खाई है तो वो उसके शरीर को आदत पड़ गई है उस गोली को खाने की, उसे हजम करने की। क्योंकि मैं आपको पहले भी कई वीडियो में बता चुका हूँ, कोई भी इंसान कोई भी जानवर नई चीज़ें एकदम एक्सेप्ट नहीं कर सकता है। जब आपने पंद्रह दिन उसको दे लिए, उसके बाद में आप उसको एक गोली, जब आप कबूतर को उड़ा रहे हैं, कोटा उसका साफ़ हो, एक गोली उसे दो और उस कबूतर को जो भी आप थोड़ा बहुत पानी दे रहे हो पानी दे के उड़ा दो। पानी सिर्फ कबूतर को जब देना है जब आप कबूतर को उड़ा रहे हैं, और कबूतर अगर आपका फड़क पर नहीं है, आपको सुबह शाम उसको गोली खिला रहे हो, तो उस गोली के बाद कभी भी आपको पानी नहीं देना, ठीक है। दो चीज़ें हैं, जिस दिन कबूतर की फड़क नहीं है उस दिन तो आपको गोली के ऊपर से पानी नहीं देना है। गोली दी आराम से और गला उसका सहारा दिया, नीचे हाथ से उतार दी, पानी नहीं देना उसके बाद। लेकिन जब आप पंद्रह दिन कबूतर को गोली खिला चुके हैं और आप कबूतर को अब चार पाँच घंटे पे कबूतर है, आपको उसको शाम तक लेके जाना, तो आप कबूतर को एक गोली दो और जो पानी आप दे रहे हो वो पानी कबूतर में लगा दो, ठीक है। और इंशाल्लाह अगर आपका कबूतर उड़ के आया और आपने उसका पोटा चेक करना, पोटा चेक करने के बाद आपको ये देखना, अगर उसने वो गोली हजम कर ली तो कबूतर को कोई मारने का ना उसे, गारंटी है मेरी। अगर कबूतर ने वो गोली हजम कर ली तो इंशाल्लाह जैसा कबूतर उड़ाया ना बिल्कुल ऐसी हालत में उतरेगा, बिल्कुल सौ परसेंट। अगर कबूतर है तो आके गुटकेगा, ठीक है। तो ऐसे ही ये तरीका आपको आगे ले जाना। अब आपने देख लिया कबूतर को दो फड़क उड़ा लिया है, तीन फड़क उड़ा लिया कि एक गोली उसने हजम कर ली। अब आप उस कबूतर को क्या करेंगे, जो गोली आप एक दे रहे थे वही गोली दो दो सुबह उड़ाते टाइम। जब आप दो गोली दोगे फिर आप कबूतर का फ़र्क देखना, दो से तीन गोली तक आप उस कबूतर को ले जाना, चार मत देना, चार ज़्यादा होती हैं, तीन गोली तक कबूतर को ले जाना और इंशाल्लाह कबूतर शाम तक ही बैठेगा, कोई थकान कबूतर के अंदर नहीं होगी, कोई कमज़ोरी नहीं होगी, किसी भी तरीके से आपका कबूतर बिगड़ेगा नहीं, किसी भी तरीके से आपका कबूतर ख़राब नहीं होगा, ठीक है भाई। लेकिन जो बारीक चीज़ें मैंने इस सारी वीडियो में आपको बताई हैं, आपको वही तरीका करना है, ऐसे नहीं कि आगे का पीछे कर दो और पीछे का आगे कर दो, ठीक है भाई। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो अच्छी तरीके से देखी होगी, अच्छे से समझी होगी, और जिन भाइयों को कबूतर उड़ाने की ज़रूरत है आगे अपनी बाजियों में उड़ाएंगे, तैयारी करेंगे इंशाल्लाह, इस चीज़ को ध्यान से जैसे मैंने बताई है उसे अमल में लाएंगे और आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो पे दोस्तों कम से कम आपके लिए मेहनत करी है और मैंने आपको दिल से ये चीज़ें बताई हैं, तो मैं चाहता हूँ आपकी कबूतरबाजी अच्छी हो। कम से कम इस वीडियो पे सौ लाइक सौ कमेंट आपकी तरफ से मेरे लिए होने चाहिए, ठीक है दोस्तों। और इंशाल्लाह आगे भी कोई जल्दी वीडियो अच्छी सी लेकर आएंगे आपके लिए। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल।